हेलो फ्रेंड्स, वेल्कुम टू मैं चानल, हनी स्वीटे इन हेल, ऐसी नो मैं हूं हनी हर किसी को कॉमन प्रॉब्लम होती है, चेहरे के उप़र डाग तब्बे, पिंपुल्स और आक्ने इन सभी के लिए मार्केट में काफी सार प्रोड़क्स भी यूज़ करें होंगे अपना चेहरे को साफ रखने के लिए, छेले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को देखने के पहले अभी तक आपने चानल सब्सक्राइब नहीं गया अलवीरा जिल इसलिए मैंने आड़ किया हूँ, अलवीरा आपने स्कीन के उपपर पिंपल्स को, अखनी को हटाने के साथ स्कीन का टेक्चर भी बड़ा देती हैं, इसलिए मैंने अलवीरा इस्तेमाल किया हूँ और इसमें हमें आड़ करना है olive oil एक चमबाज़ को कि aloe vera और olive oil अपना skin के उपड़ जो dog spots को acne blemishes को दूर करता है और aloe vera और olive oil skin के उपड़ marks को, pores को बंद करता है, चेहरे के उपड़ pimples को, acne को हटाने के लिए dog, aloe vera gel compulsory है, यह aloe vera अपना skin का complexion को बढ़ता है आपको पता है, स्किन के उपर सारे problems को दूर करता है और olive oil मैंने इस्तमाल किया हूँ olive oil skin को मौचरेज करने के साथ ही साथ skin के उपर acne, blemishes को, pimples को, दाग को हटा देता है olive oil, इसलिए मैंने olive oil use किया हूँ olive oil और olive oil अपने skin के उपर sports को दूर कर देता है क्योंकि olive oil का जो goodness skin, dry skin को soft करता है और skin के उपर, oily skin के लिए olive oil और code इसामाल करने से oily skin से चुटकार आपा सकती हो क्योंकि olive oil अपना skin के उपर tanning को, pigmentation को दूर करता है olive oil में anti-aging properties रहता है या अपना skin के aging को reduce करता है olive oil skin tightening की जैसा काम करता है skin को tightening करने के लिए olive oil कंपलसरी इस्तमाल करना है याद रखी जो green का color है तो कंपलसरी इसमें melt होना है इसका consistency जो है, cream consistency होना है इसलिए मैंने इसको ज़्यादा देर के लिए mix करना है आप इसको cream जैसा होना है, ज़्यादा देर के लिए mix करना है ताकि इसका कांसेंस जो है तिक होने लगेंगे क्योंकि इसे एक डॉक स्पोर्ट्स क्रीम में त्यार करने हूं डॉक स्पोर्ट्स को रिमू करने के लिए एक क्रीम काफी अच्छा मदद करता है इससे अपना स्कीन के उपड़ जो स्पॉर्ट्स है वो दूर होने लगते हैं इसलिए इसको क्रीम तैर होने तक इसको आचासा मिक्स कर लेना चाहिए और यह ओलीव आईल और अलवी रजल इस्तमाल से स्कीन जो है साफ होने लगती है स्कीन भी टाइट होगा पोर्स भी दूर होंगे स्कीन का कॉंपलेक्शन भी बढ़ता है क्योंकि ओलीव आईल आंटी इंफ्लमेंटरी प्रापर्टीज रहता है यह अपना स्कीन को स्पूद सूथ करता है स्कीन के उपर आंटी टैनिंग जैसे आंटी ब्लम्शस को दूर करता है और टैन को रिमू करते हैं स्कीन का कॉंपलेक्शन जो है उसको भी बढ़ा देती है skin tone को improve करते हैं और चेहरे के अंदर कीराने से पुराने दाग जो है उसको भी मिटाने के लिए olive oil compressor इस्तमाल करना है अब हर रोज सुबह उठते ही olive oil को चेहरे के उपर apply करके massage करके और नहाने के एक आदे गंटे के पहले इस तरह olive oil को चेहरे के उपर अपले करने से apply करके wash करने के बाद एक आदे गंटे के बाद सोपी या face wash से face wash करने से skin जो है soft होगा dry skin को भी soft और smooth बना देती है और इस pack को अच्छा सा mix करना है आप जितने देट mix करेंगे इस उतना अच्छा सा cream बन जाएगा dog spots removal cream आप देख सकते हो dog spots removal cream तयार हो गया है dog spots removal cream को आप एक air type की container में रखके store करना है याद रखके इसको refrigerator में रखके store करना है ताकि इसका shelf life time जो है वो 1 month तक रहेगा तो इस तरह आच्छा सा mix करना है अब जितना देर mix करेंगे उतना अच्छा cream तयार हो जाएगा अभी इसको एक air type की container में रखके refrigerator में रखके इस्तमाल करना है अब जब इसको इसको इस्तमाल करना है सुबे और रात को आप सुबे नहाने के पहले इसको अपले कीजिए आप चाहिए तो अगर आप दिन पूरा गर में रहने से सुबे अपले कीजिए अगर आप कही बाहर जाना है तो आप बेटर इसको रात को इस्तमाल करना है सोने के पहले याद रखे इसको अपले करने के तरीके में बता रही हूँ रात को फेस इसको सोगन यानिकी फेस पोस टे वाश करना है वाश करने के बाद आप इसको पूरा इस क्रीम को पूरा डॉड Där кanger डॉड़ पर जहां-जहां है उससे ररे पर उपर अपले कीजिए रबनत कीजिए खाली अपले कीजिए अपले करके आप फालोवर रात को इसको छोड़ दीजिए ताकि ओली वाइल और लालाइवी राजल गुटनिस जो है आप डॉक स्पार्स के अंदर जो कम्प्लीट डॉक स्पार्स को अब्जर करता है जो स्कीन के अंदर गंदगी, टैन, बैक्तिर्या को रिमू करके डॉक स्पार्स को दूर कर देता है इस तरह अपले करके रात पूरा चोड़ के सुबह नार्मल पाने से चाहिए तो फेस को वाश कर सकते एसा हर रोज रात को इसको इसको इस्तमाल करने से सुबह उठते ही अपना डॉक स्पार जो है वो लाइटन होने लगेंगे और अपना स्कीन का जो कॉम्पलेक्शन है वो भी इंप्रू होता है इससे साइड एफेक्स नुकसा कुछ नहीं क्योंकि इसको मेल, फीमेल हर को इस्तमाल कर सकते है क्योंकि टीनेजर इसको पिंपल्स और एग्नी का प्रोग्लम जादा होती है और यह टीनेजर के लिए भी काफी अच्छा काम करती है डॉक पॉराने से पुराने दाखक को भी मिटाने के लिए काफी काम करती है मार्कित में भी काफी सारे डॉक किरिम से आप गर पे इस तरह इस क्रीम को तैयार करके हिस्तमाल कर सकती हो और अपले करने के बाद फिर इसको भीटेर में रखे च्टोर करना है इसा करने से dog sports रिमो करने के लिए cream काफे अच्छा काम हाता है याद रख कि this cream को ज़्यादे quantity अपले मत करना है काले थोड़ा quantity इसे अपले करने से काफी है इस क्रीम आपको एक मैने तक इस्तामाल कर सकती हो अराम से आप चाहिए ज्वादाक पॉनिटी भी अपले करके त्यार करके रख सकते हो जब चाहिए जब इसको अपले कर सकते हो इस तरह करने से डॉक स्पॉट्स को जो प्रॉब्लम है पॉपने दूर होगा यह था प्रॉसस हर रोज रात को इस क्रीम को आप अपने चेहरे के उपपर स्पॉट्स के उपपर अपले करके मासाज करके सोने से सुबह उठते ही अपना डॉक स्पॉट्स जो है वो दीरे-दीरे कम होने लगती है एक रापने इरजल दिखेगा और इसको कंटिनु करने से करने से अपना चेहरे के अंदर ऑफ पर प्रिम्पॉल आक्नी पर्मनेंटली रिमूब हो जाएगा और कभी वापस भी नहीं आता है तो इस तरह करने से आप ड़ाप स्पॉर्ट्स से चेहरे के उपड़ दूर कर सकती हो तो यह ता आज की मेरी वीडियो अगर आपको मेरी इस वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को like और share जरूर करें इस वीडियो कर यह कुछ comment तो नीशे आप comment box में comment करके बताएं मैं इसके answer देंगी फिर मिलती मैं next video में तब तक के लिए बाइ बाइ